कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं। पीएम मोदी ने कोरोना टीकाकरण अभियान की की तारीफ, कहा अभियान के संक्रमण से लड़ने की बढ़ाई गई ताकत। आम आदमी पार्टी के 125 उम्मीदवारों की पहले लिस्ट जारी। संजय सिंह ने कहा अच्छे उम्मीदवार को दिया गया टिकट। बढ़ते कोरोना के संक्रमण पर यूपी सरकार का फैसला, 23 जनवरी तक बंद रहेंगे सभी स्कूल कॉलेज। पूर्व आईएएस राम बहादुर ने बीजेपी ज्वाइन की। स्वतंत्र देव सिंह ने पार्टी की दिलाई सदस्यता। सपा एमएलसी घनश्याम लोधी बीजेपी में शामिल। बीते 24 घंटों में कोरोना के नए मामले ओमिक्रॉन वेरिएंट के संक्रमण हुए 7443 लोग। नमस्कार, मैं हूं त्रिशला और आप देख रहे हैं prime TV. आइए नजर डालते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ प्रमुख खबरों पर। उत्तर प्रदेश सरकार में कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने prime TV पर बात करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के सारे दावे 10 मार्च को फेल हो जाएंगे। वहीं जब उनसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के गोरखपुर प्रत्याशी घोषित करने पर कहा गया कि वक्त आने पर पता चलेगा कि बीजेपी क्या है, समाजवादी पार्टी सपने में ही अपनी जीत के ख्वाब सजाए है।
कैबिनेट मंत्री ब्रजेश पाठक जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, योगी जी का टिकट जो है वो गोरखपुर से फाइनल हुआ है, तो अखिलेश यादव ये कह रहे हैं कि उन्हें पहले ही बीजेपी ने गोरखपुर भेज दिया।
अखिलेश जी अपने बारे में विचार करें, अपनी पार्टी के बारे में विचार करें, किस प्रकार कुनबा जोड़ करके काम चला रहे हैं और चुनाव में जनता उन्हें बुरी तरह परास्त करेगी।
वो ये कह रहे हैं कि मुझे डिजिटल रैली के बारे में नहीं पता था, अब कार्यकर्ता आ गए तो क्या करूं।
वो चुनाव अपने कार्यकर्ताओं के भरोसे नहीं लड़ रहे हैं, वो उधार की ताकत चाहते हैं और आने वाले दिनों में देखेंगे बुरी तरह से फ्लॉप साबित होंगे।
आज दारा सिंह चौहान की ज्वाइनिंग हो गई तो कह रहे हैं चौहान समाज
कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं, आज सब कोई मतलब नहीं निकलेगा, सब फेल है,
जी पूरी पूरी।
सब फेल है, पूरी गणित उनकी अपने पास कुछ है ही नहीं।
अच्छा ठीक है, धन्यवाद हमसे बात करेंगे।
पूरी तरह से जान लीजिए भारतीय जनता पार्टी 325 से अधिक सीटें लेकर सरकार बनाने जा रही है।
तो वो भी तो कह रहे हैं कि हम 400 जीत जाएंगे इस बार।
अभी देखिएगा परिणाम सामने, नाउ ठाकुर बार आगे गिर रहे हैं, गिनो।
ठीक है, धन्यवाद सर बात करने के लिए। तो ये ब्रजेश पाठक थे जिनका साफ तौर पर कहना है कि अखिलेश यादव के जितने भी दावे हैं वो सारे दावे फेल होने वाले हैं। 325 सीट एक बार फिर से बीजेपी जीतेगी और अखिलेश यादव कितनी भी कोशिश कर ले कुछ भी नहीं होना है समाजवादी पार्टी का। लखनऊ से कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं नितिन, prime TV.
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां बढ़ चुकी हैं और कहीं ना कहीं ये चुनाव अब गठबंधन चुनाव बनता हुआ दिख रहा है। जहां एक तरफ मुख्य विपक्षी यानी समाजवादी पार्टी ने कई दलों से गठबंधन किया है, तो भाजपा भी गठबंधन की नीति के तहत ही चुनावी मैदान में उतरती नजर आ रही है। वहीं prime tv से बात करते हुए हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक रामधनी विंद और अन्य पदाधिकारियों द्वारा भाजपा पर उपेक्षा का आरोप लगते हुए कहा कि गुमराह किया गया है और हमारी उपेक्षा का खामियाजा भाजपा को भुगतना पड़ेगा।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां सुन चुकी, कहीं ना कहीं गठबंधन की इसमें भी अहम भूमिका है। जहां समाजवादी पार्टी ने कई पार्टियों का गठबंधन किया है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी लगातार कई पार्टी गठबंधन कर रही है। और कहीं ना कहीं यहाँ पर एक गठबंधन हुआ था 15 नवंबर को हिस्सेदारी मोर्चा के साथ, पर हिस्सेदारी मोर्चा को अब तक कोई सीट देने की बात हुई थी, अब तक नहीं दी गई है। इससे हमारे साथ मौजूद है हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक केवट रामधनी बिंद, जानते हैं क्या वादा किया गया था, अब क्या किया जा रहा है, क्या उनको सीट दी जा रही है और कितनी सीटों पर बात बनती है।
मैं केवट रामधनी बिंद, भारतीय मानव समाज पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष और हिस्सेदारी मोर्चा संयोजक। 27 अक्टूबर को भारतीय जनता पार्टी ने छोटी छोटी पार्टियों से गठबंधन हमने किया, जिसमें हम 10 राष्ट्रीय अध्यक्ष और साथ में सामाजिक न्याय लोक पार्टी हमारा रणधीर सिंह लोधी हमारे साथ में इनसे भी गठबंधन किया गया। आज जो 2022 का जो चुनाव है वह छोटी छोटी पार्टियों के एक अहम रोल अदा हो रहा है, लेकिन न जाने भारतीय जनता पार्टी को कौन सा मतलब अहंकार और घमंड हो गया है, अब हमें दरकिनारे की सोच रही है, क्योंकि फर्स्ट सेकेंड और दो चरण का चुनाव बीजेपी ने सीट क्लियर कर दिया कि पश्चिमांचल से दो हमारी पार्टी, एक सामाजिक न्याय लोक पार्टी, एक हमारे साथी मानव हित पार्टी कृष्ण गोयल कश्यप, उनकी सीट छूट गई, उनका नाम नहीं आया, हमने वहाँ भी मांग की थी। अब पूर्वांचल की बारी है, अब पूर्वांचल की भी हम लोग सीटें मांग रहे हैं, उस पर भी बराबर समिति नहीं बन पा रही है, क्योंकि अभी हमने आधे एक घंटे पहले प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र से हमने बातें की, लेकिन उनके बातों से ऐसा लग रहा है कि उनकी भी मतलब केंद्र में नहीं चल पा रही है। तो हमें अंधकार में रखा गया, हमारा शोषण किया गया है। मतलब भाई हमें सीट न मिलता, हमें शोषण नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग अति पिछड़े शोषित समाज के हैं। हम मोदी जी और योगी जी के कामों से खुश होके, उनके विचारों से खुश होके हमने बीजेपी से गठबंधन किया था। हमें नहीं मालूम था कि हम जाके बीजेपी में हमारा शोषण हो जाएगा। मतलब आज उस शोषण का नतीजा यह हो रहा है कि हम कहीं के नहीं रह गए। लेकिन यह हिस्सेदारी मोर्चा और सामाजिक न्याय लोक पार्टी ने हिम्मत नहीं आ रहा है और आने वाले समय हम दमदारी से 2022 में हम चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार है। अगर शाम तक हमें कोई रिपोर्ट नहीं मिलती है, आज भी हम योगी जी और मोदी जी से पूर्ण रूप से समर्थक हैं। हमें आज की आज सीट मिल जाए तो जो बीजेपी की चाहती 300 सीट, हम 365 सीट जीता के देंगे। समाजवादी पार्टी में चाहे कितने भी बीजेपी के नेता छोड़ के जाने का काम करें।
बाबूलाल जी, ये बताइए, जिस तरह से कहा जा रहा था कि सुभाषपा समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ गई है और अब उसकी कमी जो है वो बाबूलाल राजभर पूरी करेंगे हिस्सेदारी मोर्चा के माध्यम से, क्या मानते हैं अब यहाँ पर कहाँ कमी की जा रही है और बीजेपी आपको वो स्थान नहीं दे रही जिसको आप चाहते हैं?
देखिए, हम लोगों की बातें प्रदेश अध्यक्ष से हम 3-4 राउंड की बातें होती है हम लोगों की, तो प्रदेश अध्यक्ष की बातों से हम लोग तो संतुष्ट रहते थे, लेकिन आज हम लोगों को पता चला है कि प्रदेश अध्यक्ष की बातों को जो सेंट्रल में जो शीर्ष नेतृत्व बैठा है उनको बातों को अनसुनी कर रहे हैं। आज हम लोगों की प्रदेश अध्यक्ष जी से बात हुई थी, प्रदेश अध्यक्ष जी के चेहरे को देख करके हम एकदम कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं कि वो चूंकि वह पटेल समाज से आते हैं, पिछड़े समाज से आते हैं, इस भाजपा में, भारतीय जनता पार्टी में जो सवर्णों की पार्टी पहले से कहलाती आ रही है, आज उसका खामियाजा उनको पटेल जी को, स्वतंत्र देव जी सिंह को भी भुगतना पड़ रहा है। और उनके वजह से हम लोग जितने भी हमारे हिस्सेदारी मोर्चे में जितने घटक दल हैं सभी ये पिछड़ी और अर्थ दलित वर्ग से आते हैं, इसलिए उसका खामियाजा, उसकी सजा हम लोगों को भी मिल रही है।
तो इसी घटक दल में प्रगतिशील समाज पार्टी के साथ हमारे साथ मौजूद है इंजीनियर सुनील कुशवाहा। कुशवाहा जी, क्या मानते हैं जिस तरह से बात की गई थी कि आपको सीटें दी जाएगी, अब उस चीज़ को दरकिनार किया जा रहा है, आपको तवज्जो नहीं दी जा रही, क्या मानते हैं?
बात सिर्फ इतनी है कि देखिए, चूंकि ये भाजपा ने जरूर वादा किया था और आज ये अपनी बातों से पलटते हुए नजर आ रहे हैं। सीटों की संख्या के बारे में मुझे संदेह है कि वो 5 से 8 सीटों की बात जरूर कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी अभी कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आ रही है। आज जो वर्तमान में बदली हुई राजनीतिक परिस्थितियां हैं, अगर भारतीय जनता पार्टी ने हिस्सेदारी मोर्चा की उपेक्षा की तो उनको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। और स्वामी प्रसाद मौर्य जी अभी भारतीय जनता पार्टी छोड़कर समाजवादी पार्टी में गए हैं। ऐसे में प्रगतिशील समाज पार्टी, जो कि मैं इंजीनियर सुनील कुशवाहा और मौर्य समाज में हमारी पार्टी का एक बहुत व्यापक प्रभाव है, उस गैप को वो बड़ा अच्छी तरीके से फिल कर सकते हैं। और हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक बिंद समाज से आते हैं और हिस्सेदारी मोर्चा अलग अलग जातियों का एक जो गठबंधन है, ये पूर्वांचल की 100-125 सीटों पर प्रभाव रखता है। अगर भाजपा ने हम सभी की उपेक्षा करने की कोशिश की या ऐसी गलती की तो 100-125 सीटों पर उसका बहुत बुरा नतीजा देखने को मिल सकता है।
कौन सी पार्टी से
मैं सामाजिक न्याय नवलोक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ, रणबीर सिंह लोधी, पेशे से प्रोफेसर हूँ।
क्या मानते हैं जिस तरह से ससुरारी मोर्चा का गठबंधन हुआ 15 नवंबर को, अब लगातार देखा जा रहा है कि सीटों पर सहमति नहीं बन रही है, सीटें देने का ऐलान होता है पर उसके बाद जब घोषणा होती है तो कहीं ना कहीं आप लोगों को नजरअंदाज किया जा रहा है, क्या मानते हैं?
देखिए, नज़रअंदाज क्या है, हम लोगों के साथ एक तरह से ये धोखा है। ये पिछड़ों के साथ, अति पिछड़ों के साथ और ऐसे छोटे छोटे दलों के साथ एक तरह का ये धोखा है, क्योंकि पहले हमें आश्वासन दिया गया था कि आपको समुचित, आपके हिसाब से आपको भागीदारी दी जाएगी, हिस्सेदारी दी जाएगी। लेकिन आज जिस तरह की बातें हुई हैं, हमारे डॉक्टर लेखराज जी संयोजक जी हैं, जिन्होंने तमाम खर्चे करके और पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, छोटी छोटी कार्यकर्ताओं ने, बड़ी बड़ी पार्टियां हेलीकॉप्टर से रैलियां, जहां 50-50 हज़ार की जनसंख्या, समूह बल, चाहे वो आगरा की रैली रही हो, चाहे वो सुखावत विधानसभा की रैली रही हो, इतने जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में प्रदेश अध्यक्ष जी स्वतंत्र देव सिंह जी स्वयं वहाँ शामिल थे और उन्होंने इस मंच से ये कहा था कि गठबंधन मोर्चे के तहत, गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा जाएगा और आपको समुचित आपके हिसाब से हिस्सेदारी जाएगी। अभी आपने टीवी देखा हो, इंडिया टीवी पे चला था, जी टीवी पे चला था, 5 सीटों को लेकर के वहाँ ऊपर शीर्ष नेतृत्व तुम्हारी चर्चा हुई। लेकिन आज हमने पहले चरण में 2 सीटें मांगी थी, जिनमें संयोजक जी डॉक्टर लेखराज जी की सीट थी फतेहाबाद की, और एक उसमें तीसरे चरण में एक सुखाबाद की सीट थी, जहां पर आज देखिए विडंबना देखिए जनता के साथ कि जो जिस विधायक को जो छोड़ करके मुकेश वर्मा जी जो सुखाबाद छोड़ करके सीट सपा में गए हैं, उनको लड़ाने का काम सपा कर रही है। और जो सपा के पूर्व विधायक थे ओम प्रकाश वर्मा, उनकी सीट की अभी कुछ देर में आपको मिल जाएगी, उनको डिक्लेयर करने का काम कर रही है भाजपा। तो जनता के साथ और ये छोटे दलों के साथ कहीं ना कहीं पूर्णतः धोखा है और हर तरीके से ये शोषण करने का प्रयास किया जा रहा है।
तो यहाँ पर हमने देखा जिस तरह से अभी हाल की ही जो सरगर्मियाँ चल रही हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य समेत 8 विधायक भाजपा छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हुए, तो कहीं ना कहीं असंतुष्ट का भाव है और अब असंतुष्ट का भाव आ रहा है शेषरारी मोर्चा पर, जिनको गठबंधन किया गया था 15 नवंबर को, उसके बाद लगातार इनकी चर्चा चल रही थी, पर अब तक इनको सीट नहीं दी गई है और इनका असंतुष्टि का भाव साफ नजर आ रहा है। इनका कहना है कि जिस तरह से शोषित और वंचित वर्ग को यहाँ पर दरकिनार किया जा रहा है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को आने वाले चुनाव में इसका नुकसान उठाना पड़ेगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, prime TV, Lucknow.
खबर लखनऊ से है, जहां पूर्व मुख्यमंत्री व बसपा सुप्रीमो का 66वां जन्मदिन उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में जगह जगह उल्लास के साथ मनाया गया। इसी कड़ी में राजधानी लखनऊ की पश्चिम विधानसभा में वरिष्ठ भाजपा नेता और प्रत्याशी कायम रजा ने अपने विधानसभा कार्यालय में समर्थकों के साथ बसपा सुप्रीमो का जन्मदिन केक काटकर और मिठाई बांटकर मनाया।
हमारा तो पूरे दिली इच्छा है कि हमारी बहन जी 66 वर्ष की अपनी पूरी हो गई, उनकी खुशी में हम लोग केक काटा और खुशियाँ मनाए, लड्डू बांटे। हम चाहते 1000 वर्ष हमारी बहन जी जीतती रहे और हमारे संगठन को, हमारे सारे सर्व समाज को लेके चले और पांचवी बार मुख्यमंत्री बहन जी बनाए। ये तो चुनाव आयोग ने बैन लगाया नहीं, आज का दिन जो है हर ज़िले में है, आज लाखों आदमी हर ज़िले में केक काट रहा होता है और लखनऊ में भी बहुत ज़बरदस्त मनाया जाता है बहन जी का जन्मदिन। लेकिन चुनाव आयोग ने 15 तक रोक लगा दी, क्योंकि आज तक अभी तक कोई रैली में इतनी भीड़ इकट्ठा नहीं कर पाया बहन जी के जन्मदिन जितनी भीड़ होती है। तो वो उसी के डर के वजह से इन्हीं ने क्या किया कि 15 तक बैन कर दिया। नहीं, 15 तक बैन करने का क्या मकसद था आप बताओ?
अच्छा, मतलब आप चुनाव आयोग पर सीधा सीधे निशाना साध रहे हैं आप।
तो निशाना तो बिल्कुल साफ है कि 15 ही तक क्यों आपने बैन लगाया?
नहीं, कोरोना बढ़ रहा है, इसके अलावा क्या?
तो कोरोना बढ़ रहा है तो क्या हम 15 तारीख तक बढ़ रहा था, आगे तक बढ़ाते तब तो मानते। देखिए, हमारी पार्टी एक लाइन आर्डर की पार्टी है और हम लोग बहन जी का पूरा जो निर्देश आता है हम लोग उसका पालन करते हैं। हमारा हर कार्यकर्ता बच्चे से बूढ़ा तक बहन जी का जो निर्देश आता है सख्ती से हम लोग पालन करते हैं और कहीं ना बहकते इधर उधर नहीं कि हम लोग भीड़ इकट्ठा करें, हमारा मुखिया कुछ कह रहा है हम कर कुछ रहे हैं। लेकिन हम लोग लाइन आर्डर की पार्टी है हमारी और जो बहन जी का निर्देश होता है हम लोग उसका पालन करते हैं और करते रहेंगे। संकल्प ये लेते हैं कि पूरे हम अपनी विधानसभा पूरे उत्तर प्रदेश के लोगों के साथ में, जनता के साथ में संकल्प लेते हैं कि 2022 में माननीय कुमारी बहन जी को मुख्यमंत्री बनाने का संकल्प ले रहे हैं।
खबर संभल से है, जहां चंदौसी 31 सभा की बीजेपी पार्टी से गुलाबो देवी का नाम घोषित हुआ तो अपने घर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई। गुलाबो देवी ने गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे योगी पर अखिलेश द्वारा तंज पर बोली, चुनाव लड़ने से किसी की घर वापसी नहीं हो जाती। अखिलेश भी जानते हैं बीजेपी की सरकार इस पर प्रचंड रूप से आ रही है। अखिलेश यादव की अपने लोगों के पीछे नए लोगों को जोड़ने की ये उनकी नीति है जो अपने लोगों को पीछे कर रही है। बीजेपी पार्टी पुराने हैं, कार्यकर्ताओं को कभी नहीं छोड़ते। मुझे बीजेपी पार्टी ने 8वीं बार टिकट दिया है।
नहीं, ये उनकी नीति है कि जो उनके मुख्य लोग हैं उनको वो पीछे करेंगे और नए लोगों के लिए वो आगे लाएंगे, ये उनकी नीति है। हमारे भारतीय जनता पार्टी जितने अपने सक्रिय कार्यकर्ता हैं, जो निष्ठावान कार्यकर्ता हैं, उसका उदाहरण मैं बैठी हुई हूँ कि मुझे 8वीं बार टिकट दिया है पार्टी ने। मैं पार्टी के लिए धन्यवाद देना चाहूंगी। वो पुराने कार्यकर्ताओं को हमारी पार्टी कभी नहीं छोड़ती है।
औरैया में आगामी विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराने के लिए जनपद का पुलिस प्रशासन सतर्क नजर आ रहा है, जिसके द्वारा शांतिपूर्वक मतदान को लेकर लगातार संभव प्रयास किया जा रहा है। इसी क्रम में जनपद में पुलिस अधीक्षक अभिषेक वर्मा के निर्देश और क्षेत्राधिकारी प्रदीप कुमार के नेतृत्व में फफूंदक थाना अध्यक्ष जितेंद्र सिंह और थाना पुलिस ने पैरामिलिट्री फोर्स के साथ मिलकर कस्बा और थाना क्षेत्र के ग्रामीणों में पैदल मार्च निकाला और लोगों को सुरक्षा का भरोसा दिलाया। अपराधियों पर पैनी नजर रखी जा रही है।
थाना फफूंद क्षेत्र में जो है अभी कस्बे में जो हमको CPMF जो उपलब्ध कराई गई है उसको एरिया डोमिनेशन के लिए इसमें कस्बे में अभी फ्लैग मार्च किया गया है और लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की गई है। और इसके अलावा भी हम लोग जो है ग्रामीण क्षेत्रों में CPMF के माध्यम से भ्रमण करेंगे वहाँ पे और लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए अपील करेंगे अगले चुनाव को मद्देनजर रखते हुए।
मऊ से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां सर्वेश्वरी मुक्तिधाम पर लोकार्पण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान कार्यक्रम में मौजूद डॉक्टर संजय सिंह ने कहा कि सनातन परंपरा के अंतिम स्थल के रूप में सर्वोपरि मुक्तिधाम ढेली कुइया घाट को जनपद के गौरव के रूप में स्थापित किया जाएगा। शवयात्रियों की सुविधा और व्यवस्था का रोटरी क्लब द्वारा सतत विकास किया जाएगा। यात्री प्रतीक्षालय व कास्ट केंद्र को धाम प्रबंधन को सौंपने के बाद निर्माण विकास का कार्य अनवरत होता रहेगा।
ये आज रोटरी प्रतीक्षालय का उद्घाटन जो है यहाँ सर्वेश्वरी मुक्ति धाम पे, जिसके संयोजक प्रसाद जी हैं, वहाँ पे रोटरी प्रतीक्षालय एक बनाया गया है और जिसका आज उद्घाटन हुआ है। हमारी पूरी टीम रोटरी क्लब की सचिव हमारे सचिंदर सिंह, हमारे डॉक्टर HN Singh और हमारे समीम साहब, अजीत सिंह, पुनीत, प्रदीप, सारी पूरी टीम हम रोटरी क्लब की आज आई है, जहां हम लोगों ने प्रतीक्षालय का एक उद्घाटन किया है। एक अच्छा प्रयास है जहाँ की यहाँ पे दाह संस्कार के लिए लोग आते थे तो उनको बहुत कठिनाइयाँ होती थी, कहाँ बैठें कहाँ रहें, तो उसके लिए एक छोटा एक छोटा सा प्रयास हम लोगों ने किया। एक छोटा सा यहाँ पे आप देखेंगे एक स्थान का भी निर्माण हुआ जिसमें लकड़ी रखा जाए और ये जगह बड़ी उपेक्षित थी, लेकिन पुरुषार्थ ने बहुत इसमें प्रयास करके इसको बहुत सुंदर बनाया है।
खबर अयोध्या से है, जहां पुलिस ने 31 लाख रुपए की डकैती का खुलासा किया है। ये डकैती 18 दिसंबर को अयोध्या कोतवाली के तकपुरा गांव में शिवशंकर वर्मा के यहां हुई थी। वहीं एसएसपी शैलेश पांडे ने बताया कि पीड़ित शिवशंकर वर्मा ने अपनी बेटी की शादी के लिए जमीन बेची थी, जिसका पैसा घर में रखा हुआ था और डकैत की योजना शिवशंकर के साढ़ू ने ही बनाई, जिसके बाद पुलिस ने पूछताछ करते हुए साढ़ू शालीग्राम को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के पास से नगद 5 अवैध असलहा, 10 कारतूस, 6 मोबाइल बरामद किए गए।
18 दिसंबर की रात में थाना दर्जन नगर क्षेत्र में एक व्यक्ति के यहाँ रात में अपराधी घुसते हैं और उसके यहाँ डकैती की घटना कारित करते हैं। वादी द्वारा जो तहरीर दी गई थी उसमें 5 से 6 लाख रुपए नकद और आभूषण लूटे जाने की बात बताई गई थी। पुलिस ने इस अज्ञात में पंजीकृत घटना का सफल अनावरण किया और इसमें पूरा का पूरा गैंग वर्कआउट करते हुए उसमें कुल 9 लोगों की गिरफ्तारी सुनिश्चित की है, जिसमें जो मेन प्लानर है सालिकराम, वो जनपद बस्ती का रहने वाला है और मुरादाबाद से शेष लोगों को टीम को बुलाकर उसने इस घटना को कारित कराया था। बैकग्राउंड में ये रही इसकी बात कि वादी ने अपनी ज़मीन बेची थी और ज़मीन को बेचने के बाद जो कैश था वो घर में था। इसकी जानकारी सालिक के पास थी। उसने अपने साथ पूर्व में काम किए हुए गनी, जो कि मुरादाबाद का रहने वाला है और सऊदी अरबिया में ये लोग साथ में टाइल्स लगाने का काम करते थे, उनसे ये पूर्व में संपर्क में था। उसके कई मित्र थे जिनका आपराधिक इतिहास था, जिनसे वो संपर्क में था। जब इस चीज़ की चर्चा इन दोनों ने आपस में की और इस घटना को कारित करने की पूरी योजना बनाई। पुलिस टीम ने, जैसा मैंने बताया, इसमें से 3,60,000 नकद, घटना में प्रयुक्त गाड़ी, मोबाइल फ़ोन और कुल 9 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अपराधियों से पूछताछ में ये बात प्रकाश में आई कि इसमें 5 से 6 लाख नहीं जबकि 31,30,000 रुपये लूटे गए थे। शेष रकम की बरामदगी के लिए हमारी टीम प्रयास कर रही है।
बदायूं के थाना दातागंज पुलिस की ओर से अवैध शराब पर कार्रवाई की गई है, जिसके अंतर्गत 500 लीटर कच्ची अवैध शराब, 6 किलो यूरिया और 2 बड़े गैस सिलेंडर ईंधन बनाने के उपकरण समेत 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। आगामी विधानसभा चुनाव 2022 को देखते हुए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा कच्ची देशी शराब बनाकर अपराधियों पर नजर रखते हुए हैं, उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई किए गए हैं।
तो सुनसान क्षेत्र है, कटरी का एरिया है, जंगल के एरिया है, उसमें उसी गांव के 4 लोग गिरफ्तार हुए हैं और 3 लोग गिरफ्तार हुए हैं। इनके पास से एक फरार है। इनके पास से 500 लीटर अपमिश्रित नकली शराब और 6 किलो यूरिया, 2 बड़े गैस सिलेंडर, एक मोटरसाइकिल और एक नाजायज राइफल देसी 315 बोर बरामद हुई है और 2000 लीटर से अधिक लहन की बरामदगी हुई है, जिससे ये अधिक मात्रा में और अन्य उपकरण जो अपमिश्रित शराब बनाने के लिए इन्होंने लगा रखे थे वो उसकी बरामदगी हुई है। ये अवैध शराब काफ़ी खतरनाक कोटि की थी, इसका प्रयोग जानलेवा हो सकता था और इन लोगों का कहना आगामी इलेक्शंस के को दृष्टिगत रखते हुए ये बेचते, तो इस पर सूचना मिली थी। पतारसी सुरागरसी करके दातागंज और क्षेत्राधिकारी दातागंज और एसपी सिटी की टीम ने दबिश दी और ये अच्छी बरामदगी हुई है। इस अच्छे कार्य के लिए पूरी टीम को 10,000 कैश रिवार्ड मेरी तरफ से दिया जाएगा और मैं समझता हूं कि हमारी जो आगामी विधानसभा चुनाव को दृष्टिगत रखते हुए जो चेकिंग का अभियान है, एडीजी जोन महोदय के निर्देश पे एक ये इस समय ये एक सप्ताह का अवैध अपमिश्रित शराब के विरुद्ध कार्रवाई का अभियान भी चल रहा है, उसके तहत ये जारी रहेगा।
जनपद फतेहपुर में गोवंश की दुर्दशा का ऐसा नजारा सामने आया है जिसे देखकर हर किसी का रूह कांप जाएगा। गंदी गौशाला में अन्य मवेशियों से लोगों को छुटकारा दिलाने के लिए बनाई गई गौशाला की हालत बहुत खराब है। वहीं गौशाला में जिंदा मवेशियों को दफनाने का आरोप लगाया है। जिला मुख्यालय को सूचना मिलते ही बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता गौशाला पहुंच गए। वहीं गौशाला की देखरेख करने वाले महतों को और प्रशासन पर अनदेखी का आरोप लगाया। हंगामे की सूचना पर प्रशासन मौके पर पहुंचा, जहां मवेशी मृत पाए गए। एफआईआर दर्ज की गई। वहीं बीडीओ बहुआ और पशु चिकित्सा अधिकारी को नोटिस थमाए गए।
क्या मामला है?
मामला है इसमें गाय मर रही है, जाना चारा भी नहीं है इसमें।
हाँ।
हाँ। और सेक्रेटरी जो है वो आता है चला जाता है तुरंत, कुछ करता नहीं, पैसा सब खा जाता है।
अच्छा। हाँ जी।
प्रधान जी भी आते नहीं है ना, देखिए वो गेट भी नहीं खोला हुआ है।
अच्छा।
हाँ।
तो यहाँ सर जी मामला ये है कि जब से ये गौशाला बना है यहाँ इनके पोषण की कोई व्यवस्था नहीं होती है।
हाँ। जी।
केवल ये काम की जो भी पैसा आता है मद का, केवल ये काम किया जाता है कि उनका दफन कैसे किया जाए।
जी। जी।
इनके खाने की व्यवस्था नहीं की जाती, उनके दफन की व्यवस्था की जाती बस।
जी।
और यहाँ की एक गौशाला नहीं, हाँ, सिर्फ इसलिए खड़े हैं कि जानवर इकट्ठा हो जाते हैं, जो मरने लायक हो जाते हैं या तो उनको निकाल के बाहर कर दिया जाता है, तो लोगों के जो खेत हैं उनको चरते हैं लोग, तो भाई किसान का नुकसान होता है।
आज इतने सारे लोग खड़े हैं तो क्या? जी। जी।
किसान का नुकसान हो खाएगा क्या वो?
हुँ।
जो बाहर निकलने लायक नहीं होते उनको वहीं पे गाड़ दिया जाता है।
ये मामला फतेहनगर करसुमा गौशाला ब्लॉक बहुआ का है। जहाँ तक जिंदा दफनाने की बात है, इस बात में सत्यता नहीं है, परंतु उस गौशाला का निरीक्षण मेरे द्वारा स्वयं किया गया है। उस गौशाला में 4 पशु मृत पाए गए थे और 11 पशु गंभीर रूप से बीमार थे, जिनका इलाज चल रहा है। इसमें जो स्थानीय चिकित्सा अधिकारी द्वारा ये बताया गया कि कुछ जो तंदुरुस्त पशु हैं उनके द्वारा इनको घायल कर दिया गया था, परंतु इसमें लापरवाही इस बात की है कि अगर ये पशुओं को ससमय अगर उनसे दूर कर दिया गया होता तो शायद वो 4 पशुओं की मृत्यु नहीं हुई होती। इसके लिए जो वहाँ के सचिव और प्रधान तथा जो गौशाला सुपरवाइज़र हैं उनके विरुद्ध FIR दर्ज करा दिया गया है तथा सचिव को निलंबित भी कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त वहाँ के खंड विकास अधिकारी तथा जो खंड के पशु चिकित्सा अधिकारी हैं उनको प्रतिकूल प्रविष्टि प्रदान की गई है तथा मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी से इस संबंध में स्पष्टीकरण तलब किया गया है।
खबर बस्ती से है, जहां गन्ना किसानों की गाढ़ी कमाई पर डाका डाल रहे हैं गन्ना तौल केंद्र के कर्मचारी। गन्ना तौल केंद्र पर की जा रही घटतौली के विरोध में किसानों ने जमकर हंगामा काटा। किसानों ने आरोप लगाया कि बंद चीनी मिल प्रबंधक की मिली भगत से घटतौल की जा रही है। किसान को सूचना देने के बाद भी मिल प्रबंधक का कोई गन्ना अधिकारी मौके पर नहीं पहुंचा।
यहाँ लाया था गन्ना में तौल कराया, तौल कराने के बाद में बेईमानी हो मुझे लगा तो मैंने फिर से गन्ना तौल कराया, ये कुंटल गन्ना ज़्यादा निकला। और उसके बाद ये बराबर मिल के कर्मचारियों के द्वारा और लगभग सबके द्वारा बराबर बेईमानी की जा रही है। और अगर बोलने पर ये अपने गांव से गैंगस्टर जिलाजीत सिंह को बुला लिए मारपीट करने के लिए, गाली गलौज करने के लिए। 8-10 लोगों के साथ वो कट्टा और पिस्टल लेकर के यहाँ आए थे कांटे पर रात को। अधिकारियों को सूचना दिया गया लेकिन रात को कोई फ़ोन नहीं उठा। सचिव का मोबाइल स्विच ऑफ जा रहा है और जिला गन्ना अधिकारी से बात हुई, उन्होंने कहा कि हम परसों बात करते हैं। जिला अधिकारी महोदय से बात नहीं हो पाई और उसके बाद में CCO से बात हुई है गोरखपुर। आश्वासन मिला है, कहें बात करके अभी बताते हैं।
क्या गन्ने का तौल जारी है?
गन्ने का तौल जब तक यहाँ जितना जब से ये अजय सिंह आए हैं, जब से लेकर के जितनी घटतौली एक कुंटल हुई है, जितने लोगों का पर्ची बिका है, उन लोगों का जब तक एडजस्ट नहीं किया जाए तब तक गन्ने का तौल नहीं किया जाएगा।
ऐसे आपका हड़ताल जारी रहेगा?
हड़ताल जारी रहेगा।
तो ये थी उत्तर प्रदेश की कुछ प्रमुख खबरें। ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।